नमस्कार भाहे लोग तो स्वाइब आप से भी काई इस वीडियो में आपको बताएंगे कैसे आप web server को on कर सकते है? off कर सकते है? तो on करने के लिए आपको simple सा है कि आपको यहाँ पे command run करना है ifconfig और यहां पर जो यह IP जो है इस डउनल रैन 0 के बगल में इसको कॉपी कर लेना है और इसको यहां पर प्रेस्ट करना है ब्रावजर में देखेगा कोई result ने आए उसके बाद एक command run करना है basically command तर्मिनल में जिसका नाम है सर्विस अपार्चे टू स्टार्ट देखिए उसके बार इसको रिफ्रेस्ट किजिए कोई नहीं आ रहा है एक मिनट रुप जाएए तो बिसकली प्रॉब्लम यह था कि हम जो है इसको कॉपी किये थे क्या करते हैं इस ब्रॉड कास्ट को जबकि COPY करना है INET को ठीक है इसको इसमें बस एक लेटर कांता रहे कि यहाँ पर 2 है यहाँ पर 5 है ठीक है तो वो हम FIX कर दिया है तो ठीक हो गया है तो आप भी जो भी IF CONFIG RUN कीजिएगा जब भी देखिए मैं आपको फिर से करके दिखाते हैं IF CONFIG तो हाँ ही क्या हुआ हाँ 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 तो यहां पर देख सकते हैं इथरनेट अगर आप इथरनेट से connected होंगे तो यहां पर आ जाएगा मतलब IP address लेकिन अगर आप इस से connected होंगे तो इसमें आएगा WLAN से connected होंगे तो यहां से आएगा तो हम चुकिए WLAN 0 से connected है तो यहां पर आ रहा है मेरा IP address तो देख सकते हैं यह आइनेट जो है इसी को कॉपी करना है वेसे के लिए ठीक है अउमीद करते हैं समझ गया होंगे और और भी कुछ चीज open करना है यहां पर important है वो तो वो भी हम आपको बता रेते हैं क्या-क्या और open करना है आपको साथ में साथ में आपको और भी करना है जैसे सर्विस सर्विस उसके बाद क्या start करना है हाँ ssh करना है तो उसके बाद ssh type करेंगे उसके बाद type करेंगे start तो उसके बाद ssh on हो गया उसके बाद एक और चीज करना है उसके बाद करना है srbice service post gray sql यह क्या हुआ अरे हाँ एक चीज लगाना भूल गया है rbice service post gray sql start ठीक है हो गया हो गया हाँ हो गया यह तिनों चीजा start करना है इसके बाद आपका वेब web server जब सो temporary on हो जाएगा temporarily तो उमीद करते हैं समझ गया होंगे अगर समझ गया है तो इस वीडियो को लाइक करते हैं मिलते हैं आप से अगले वीडियो दो तक लाइज आए इंज भारत peace out